Hello everyone, welcome back to my channel plus study IQ. दोस्तों आज का अपना टॉपिक है 10% formalin and 10% buffer formalin कैसे बनाते हैं और इसमें कौन-कौन से कंपोजिशन यूज किए जाते हैं, ये सारी डिटेल आज अपन इस वीडियो में देखेंगे। दोस्तों 10% formalin और 10% बफर formalin क्या होते हैं ये भी समझेंगे। तो ये 10% formalin भी अगल होता है दोस्तों और 10% बफर formalin भी अगल होता है। तो देखते हैं दोस्तों 10% formalin क्या होता है और 10% बफर formalin क्या होता है। तो सबसे पहले देखते हैं 10% formalin. तो 10% formalin दोस्तों यहाँ पे कैसे प्रिपेयर किया जाता है। तो सबसे पहले आपको रिक्वायर्ड होगा दोस्तों फॉर्मल्डिहाइड। क्या रिक्वायर्ड होगा दोस्तों? फॉर्मल्डी फॉर्मल्डिहाइड रहेगा, जो जिसकी कंसंट्रेशन कितनी रहेगी दोस्तों, 40% इसकी कंसंट्रेशन रहेगी जो मार्केट में अवेलेबल होगा। तो ये कितना चाहिए होगा आपको? ये चाहिए होगा आपको 10 M L formaldehyde 10 M L चाहिए होगा, जिसका कंसंट्रेशन 40% रहेगा दोस्तों। और वहीं डिस्टिल वाटर चाहिए होगा आपको 90 एम एल, यानी टोटल आपका कितना हो गया क्वांटिटी में दोस्तों, ये 100 एम एल अब प्रिपेयर करेंगे अपन यहाँ पे 10% formalin. तो यहाँ पे आपको कितना 10 एम एल यहाँ पे फॉर्मल्डिहाइड ले लिया और 90 एम एल यहाँ पे आपको डिस्टिल वाटर दोनों को मिक्स कर लिया। तो आप यहाँ पे बन जाएगा ये दोस्तों, यहाँ पे 10% formalin यहाँ पे प्रिपेयर हो चुका है। वहीं अब 10% यहाँ पे बफर formalin कैसे प्रिपेयर करते हैं ये भी देखते हैं दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टेड है यहाँ पे। तो 10% बफर formalin में कौन कौन सा कंपोजिशन रहेगा दोस्तों। तो सबसे पहले आपको चाहिए होगा फॉर्मल्डिहाइड। क्या चाहिए होगा दोस्तों? फॉर्मल्डिहाइड, वही 40% कंसंट्रेशन वाला चाहिए होगा। और कितना चाहिए होगा यहाँ पे 100 एम एल। 100 एम एल आप टेन पर जो फॉर्मल्डिहाइड है वो ले लीजिए 40% कंसंट्रेशन वाला। फिर आपको डिस्टिल वाटर लेना है कितना, 900 एम एल। दोस्तों यहाँ पे 900 एम एल में आपको लेना होगा डिस्टिल वाटर और 100 एम एल यहाँ पे लेना होगा आपको फॉर्मल्डिहाइड, जिसका कंसंट्रेशन 40% रहेगा दोस्तों। और आपको थर्ड आपको रिक्वायर्ड रिक्वायर्ड होगा यहाँ पे सोडियम डाईहाइड्रोजन फास्फेट। क्या दोस्तों? सोडियम डाईहाइड्रोजन फास्फेट यहाँ पे 4.0 ग्राम, यानी 4 ग्राम आपको सोडियम डाईहाइड्रोजन फॉस्फेट लेना होगा। और फिर लेना होगा आपको डाइसोडियम हाइड्रोजन फास्फेट। कौन सा दोस्तों? डाइसोडियम हाइड्रोजन फास्फेट लेना होगा यहाँ पे 6.5 ग्राम। इन सबको मिक्स करना है और डिजोल्व करना है दोस्तों।
यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइए, यहाँ पे सोडियम डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट और डाई सोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट ये अलग है यहाँ पे। तो यहाँ पे सोडियम और डाई डाई सोडियम में यहाँ पे जो सोडियम डाई हाइड्रोजन फॉस्फेट और डाई सोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट में क्या डिफरेंस है दोस्तों? तो यहाँ पे आप देख रहे हैं यहाँ पे सोडियम और दो यहाँ पे हाइड्रोजन बॉन्ड है यहाँ पे मॉलिक्यूल्स है हाइड्रोजन के और सिंगल यहाँ पे सोडियम का है। तो तो यहाँ पे ये क्या कहलाएगा दोस्तों? सोडियम डाई हाइड्रोजन फास्फेट जो आपको रिक्वायर्ड होगा 4.0 ग्राम और भाई आपको यहाँ पे di sodium hydrogen phosphate 6.5 ग्राम ये लेना होगा और सबको मिक्स करके डिजोल्व करना होगा। तो यहाँ पे 10 परसेंट formalin के लिए आपको फॉर्मल्डिहाइड लेना होगा और डिस्टिल वाटर आपको यहाँ पे 10 परसेंट यहाँ पे formalin प्रिपेयर हो जाएगा। भाई आपका 10 परसेंट बफर formalin के लिए फॉर्मल्डिहाइड लेना होगा 100 M L, distil water 900 M L और सोडियम डाईहाइड्रोजन फॉस्फेट 4.0 ग्राम और डाई सोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट यहाँ पे 6.5 ग्राम लेना होगा और सभी को डिजोल्व करना होगा। तो यहाँ पे ये यहाँ पे प्रिपेयर हो जाएगा दोस्तों formalin, 10 परसेंट formalin और 10 परसेंट बफर formalin. दोस्तों आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. Please like, share and subscribe my channel. Thank you so much friends.